Hello friends, welcome to my channel. Friends, मैं सीमा मिश्रा अपने चैनल Seema ki Diary and VLOGS में आप सबका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं लेकर के आई हूँ सिर्फ एक कटोरी सूजी से बनाएंगे हम बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता और बहुत हेल्दी नाश्ता होगा। कम से कम तेल में बनेगा, मात्र दो चम्मच तेल में हम उसको बनाएंगे और इतना टेस्टी बनेगा कि आप बार-बार यही नाश्ता बना करके खाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप इसको ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स के लिए भी बना सकते हैं, या हल्की फुल्की भूख में कुछ भी चटपटा सा खाना हो तो आप बना सकते हैं। बहुत पसंद आने वाला है, बड़े हों बच्चे हों सबको। तो यहाँ पर हमने सूजी ले लिया है कटोरी। सूजी को हमें अच्छे से देख लेना है और इसमें कोई नहीं है कि आप बारीक वाली सूजी लें या मोटी वाली सूजी लें, कोई भी सूजी आप ले सकते हैं, जो भी सूजी आपके पास हो वो आप ले सकते हैं। तो हम तो यहाँ पे थोड़ी सी मोटी वाली ही सूजी लिए हैं और अब हम चल रहे हैं इसको बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स, गैस पर हमने रख दिया कढ़ाई। कढ़ाई जब गर्म होने लगी है फिर इसमें हम डालेंगे पानी। तो फ्रेंड्स, आज का जो नाश्ता है ना, ना ना तो उपमा है, ना हलवा है, ना ही इडली है, एकदम अलग सा नाश्ता है, सबको बहुत पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स, हमें क्या करना है कि हम जिस कटोरी से सूजी लिए हैं उसी कटोरी से हम दो कटोरी पानी लेंगे। चाहे जिस आप जिस कटोरी लें, कप लें, जो भी लें आप, तो ये चीज़ ध्यान रखें कि हम जितना सूजी लेंगे उसका डबल हमें पानी लेना होगा। तो यहाँ पर हमने पानी रख दिया उबलने के लिए, उसमें हमने डाल दिया नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, जितना भी कम ज़्यादा आपको पसंद हो। तो यहाँ पर हमने नमक डाल दिया है और जब ये पानी उबलने लगेगा तो हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा, आधा चम्मच के लगभग हमने यहाँ पर जीरा डाल दिया है। बहुत ही चटपटा सा टेस्ट आएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने एक आलू को कद्दूकस करके ले लिया है। लच्छे लच्छे की तरह में हमने इसको कद्दूकस किया और उसको हम धुल लिए हैं और इसको भी हम छान करके ले लेंगे पानी से। तो फ्रेंड्स, सूजी और आलू का ये नाश्ता आपने पहले कभी नहीं खाया होगा। तो यहाँ पर देखिए पानी अच्छे से उबल रहा है। अब हम इसमें डाल देंगे आलू, जो आलू हमने कद्दूकस करके रखा है। तो यहाँ पर देखिए हमने आलू इसमें डाल दिया है। झटपट से बन करके तैयार होने वाला नाश्ता। यहाँ पर हमने डाल दिया चार हरी मिर्ची को बारीक बारीक काट करके। आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से डाल सकते हैं। और यहाँ पर हमने डाल दिया है कुटी हुई लाल मिर्च, दो लाल मिर्च के लगभग हमने यहाँ पर कुटी हुई डाल दिया है। और अब हम डाल देंगे इसमें सूजी। तो सूजी जब हमें डालना है कि जब अच्छे से पानी उबल रहा हो तभी डालना है, ठंडे पानी पर नहीं डालना है। तो सूजी अच्छे से उबल रही है। अब हम इसमें सूजी डाल दी है और इसको हमें लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स करना है। मुश्किल से दो से तीन मिनट में ही ये अच्छे से अपना सेट हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पर हम अच्छे से इसको चलाते हुए रहना है हमें, क्योंकि अगर हम चलाएंगे नहीं तो जो सूजी है उसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी, तो इसीलिए लगातार चलाते रहें। तो ये देखिए मुश्किल से दो से तीन मिनट में ही देखिए कितने अच्छे से हमारी जो सूजी है वो सेट हो चुकी है।
जैसे लग रहा है ना कि एकदम हलवा उपमा की तरह, लेकिन आज की जो हमारी रेसिपी है हलवा उपमा ये सब कुछ भी नहीं है, बिल्कुल अलग सी रेसिपी है, सबको बहुत पसंद आने वाली है। तो देखिए जैसे लग रहा है कि आटा वो वैसे ही आटा की तरह हो गया है। और अब हम इसको निकाल लेंगे एक थाली में। और थाली में निकालने के बाद हम इसमें डाल दें एक चम्मच रिफाइंड ऑयल, आप देसी घी भी डाल सकते हैं। और हाथ में घी लगा लें जिससे चिपके ना। और हम जो कलछी में लगा था उसको भी हमने निकाल लिया है। और अब हम इसमें थोड़ा सा हाथ में घी तेल लगा करके, घी तेल जो भी आप रिफाइंड या घी जो भी लगाना चाहें लगा करके फिर इसको अच्छे से मिक्स करें। जिससे हम आटा गूँथने ना, तो इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है कि कहीं भी अगर सूजी में लम्स रह गए हैं तो भी अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। तो देखिए लगातार हमें मिक्स करते हैं। थोड़ा सा गर्म पे ही हमें इसको आटे की तरह गूँथना है, ठंडा होने पर नहीं गूँथना है। थोड़ा सा हाथ जलने का डर रहेगा, लेकिन सावधानी से जब थोड़ा ठंडा हो जाए तब आप इसको अच्छे से आटा के जैसे अच्छे से गूँथ लीजिए। तो देखिए अच्छे से ये बन करके तैयार हो जाएगा, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल के लिए न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए, जिससे मैं कोई भी वीडियो लेकर के आऊँ तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से सेट हो गया है, के रखा है ऐसे ही हो गया है। अब हम थोड़ा सा हाथ में लगाएंगे तेल, घी, रिफाइंड ऑयल जो भी लगाना चाहें, और इसकी छोटी छोटी सी गोली ऐसे ही हमें बना करके रखना है, बॉल्स छोटे छोटे से। तो आप जितना छोटा बड़ा बनाना चाहें उतना बना सकते हैं, लेकिन छोटे छोटे रहते हैं तो ज़्यादा अच्छा लगता है। थोड़ा सा ठंडा हो गया है तो अच्छे से फिर से हम एक बार इसको मिक्स कर ले रहे हैं, क्योंकि गर्म पे अच्छे से मिक्स नहीं हो पाता है, तो इसीलिए जब थोड़ा सा ठंडा हो गया, बहुत ज़्यादा नहीं ठंडा होना है, थोड़ा सा ठंडा हो गया है तभी हमें इसको मिक्स करना है। तो यहाँ पर देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स करना है, आटे की तरह खूब अच्छे से मसलते हुए गूँथ लेना है। और अब हम इसकी छोटी छोटी सी गोलियां बना करके रख लेंगे। सारे का जितना है ये सूजी है हमारा, जितना सारा बना लेना है हमें। तो फ्रेंड्स अचानक से आपके घर में कोई गेस्ट आ जाएं और आप उनको कुछ अलग सा नया सा नाश्ता करवाना चाह रहे हैं तो आप उनके लिए ये नाश्ता बनाइए, बहुत पसंद आने वाला है सबको, इतना टेस्टी लगता है ये। और गर्मियों में फ्रेंड्स अगर आप तला भुना खा करके परेशान हो गए हैं, बोर हो गए हैं, तो आप ये नया सा नाश्ता ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पर हमें छोटे-छोटे से ही बनाने बॉल, छोटा बड़ा आप जितना बनाना चाहें, जिस हिसाब से बनाना चाहें बना सकते हैं, आप जो शेप देना चाहें दे सकते हैं। हमें सारा यहाँ पर हम बना लेंगे ऐसे ही। तो ये देखिए हमने यहाँ पर बना लिया है। और अब हम इसको चल रहे हैं, छलनी में रखेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने ले लिया छलनी, जिससे हम गेहूँ चालते हैं, चावल चालते हैं, वही वाली छलनी है ये। उसमें हम लगा लेंगे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल और इसी में हम रख देंगे जितना हमने बना करके रखा है। तो फ्रेंड्स, गैस पर हमने पानी पहले से ही रख दिया था गर्म होने के लिए। पानी हमारा उधर साइड में गर्म हो रहा है। आप किसी भी कढ़ाई में, भगोने में रख सकते हैं, जितने भी, जिसमें भी आप रखना चाहें पानी उसमें आप रख सकते हैं। तो हमने तो कढ़ाई में रखा है और पानी जब गर्म होने लगेगा तभी हमें इसको उबलने के लिए रखना है उसी पानी के ऊपर। तो देखिए हमने कढ़ाई के ऊपर इसको रख दिया है और इसको हमें उबालना है। तो इसको हमें बहुत ज़्यादा गैस फ्लेम, गैस का फ्लेम जो है वो हाई करके नहीं उबालना है, क्योंकि अगर हम हाई करके उबालेंगे ना तो ये जो पानी है उसका ऊपर तक आ जाएगा सूजी का, तो बिल्कुल सही नहीं रहेगा। तो इसीलिए थोड़ा सा लो फ्लेम पर ही इसको हम ढक करके उबालेंगे। मुश्किल से दो से तीन मिनट या पाँच मिनट, पाँच मिनट तक अच्छे से उबाल लेंगे। तो ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, हमने इसको निकाल लिया है। देखिए कितने अच्छे से हमारे बन करके तैयार हो गए हैं। तो अब हम चल रहे हैं इसको फ्राई करने के लिए। तो फ्रेंड्स, आप इसको तेल में तल करके खाना चाहें तो, तो तल करके भी खा सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर तल करके नहीं खा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने दो चम्मच तेल डाला है, उसमें हमने जीरा डाल दिया है। जब तेल गर्म हो गया, जीरा हमारा चटक चुका है। अब हमने उसमें डाल दिया प्याज। तो एक प्याज को हमने बारीक बारीक काट करके रखा था, वही हमने डाल दिया है। तो फ्रेंड्स देख रहे हैं आप ना, कुछ भी सामान ज़्यादा नहीं चाहिए, घर के बेसिक से सामानों से ही बन करके तैयार होने वाला है हमारा ये नाश्ता। तो यहाँ पर अब हम डाल देंगे एक हरी मिर्ची। आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से डाल सकते हैं। ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा कि हमने जो अपना नाश्ता बनाया है उसमें हमने पहले से ही हरी मिर्ची, लाल मिर्ची डाल रखा है। यहाँ पर हमने डाल दिया कलौंजी आधा चम्मच, आधा चम्मच हमने डाल दिया सफ़ेद वाला तिल। इसको डालने से बहुत अच्छा टेस्ट लगता है। तो देखिए ये सब हमने डाल दिया और अच्छे से हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप नाश्ता अगर कुछ अलग सा बनाना चाह रहे हैं, खाना चाह रहे हैं, तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। और जब ये प्याज हमारा जब अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे करी के पत्ते। तो यहाँ पर हमने करी के पत्ते डाल दिए हैं, दस से बारह करी के पत्ते डाले हैं। आप जितना खाना टेस्ट अच्छा लगता है आपको जितना डालना चाहे उस हिसाब से डाल सकते हैं। और इसको हम अच्छे से इसी प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे, जिससे पत्ते भी अच्छे से फ्राई हो जाएं। तो ये देखिए मात्र पाँच मिनट में बन करके तैयार होने वाला नाश्ता झटपट से सबको बहुत पसंद आने वाला है। तो देखिए अच्छे से करी के पत्ते भी फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने बॉल्स बना करके रखे हैं बॉईल करके, उसको हम डाल देंगे। तो ये देखिए हमने इसको डाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे सारे मसाले मिक्स हो जाएं।
ये देखिए सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएँ। फ्रेंड्स, अगर आपने ये बना लिया ना, बच्चों को लंच बॉक्स में दे दिया तो यकीन मानिए पक्का है कि हाँ बच्चों का लंच बॉक्स खाली होकर के ही आएगा। इतना टेस्टी लगेगा खाने में। इडली समोसा खाना भूल जाएंगे बच्चे, इडली डोसा खाना भूल जाएंगे, इतना टेस्टी बनेगा ये। और झटपट से बनने वाला है। सुबह की भाग दौड़ में आप जल्दी से बना करके खिला सकते हैं। अगर आप सूजी को नहीं उबालना चाह रहे हैं पानी में तो बिल्कुल बिना उबाले बिना उबाले भी इसको आप सूजी को गूँथ सकते हैं और गूँथ करके ऐसे ही बना करके सीधा उबालें। जिससे हम जो कढ़ाई में पकाए हैं आप वो नहीं पकाना चाह रहे हैं तो बिना पकाए भी बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लिया, उसमें हमने डाल दिया हरी धनिया और हरी धनिया डाल करके हमने निकाल लिया है। तो देखिए कितना चटपटा सा हमारा यह नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। सबको बहुत पसंद आने वाला है। एक बार बनाइएगा, खाइएगा ज़रूर और कमेंट करिएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगता है। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मेरे वीडियोस को लाइक करिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो देखिए हमारा चटपटा नाश्ता खाइए, तैयार हो गया है और आप भी बनाइए, खिलाइए अपने फैमिली को, सबको। तो हम आपको फिर मिलेंगे अपने अगले वीडियो में। Thank you, bye bye.